नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का ट्राइक इन किर्केट के एक और वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे IPL 2024 के मैच नमबर 24 के बारे में क्या खिरकार ये मुकाबला कब और कहां कितने बजसे खेला जाएगा इस मुकाबले के लिए क्या होने वाली है पिच रिपोर्ट प्लेइंग लेबर और इसके साथ ही आपकी फैंटासी टीम में किने 11 खेलाडियों को होना चाहिए सब कुछ ब तो आईए बात करते हैं इस मुकाबले के बारे में दरसल दोस्तों ये मुकाबला राजिस्थान रोयल और इसके साथ ही गुजराट टाइटन्स के वीज़ खेला जाने वाला है आईपिल का 24 मुकाबला होने अला दस तारी को इंडिन टाइम के वाडिंग साम को साड़े लएपुर में खेला जाएगा यानि कि राजिस्थान रोयल का यह होम ग्राउंड होने वाला है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते ही कि अखिरकार इस मुकाबले के लिए कैसी रहने वाली है पिच रिपोर्ट तो सबसे पहले बात करते हैं इस मुकाबले के लिए के बारे में अब वन्यू स्टैट्स की बात कि जाए वन्यू पर टोटल मैचेस की बात कि जाए पचपन मैचेस खेले गें बैटिंग करते हुए बीच और इसके साथ ही बैटिंग सेकंड करने वाल टीम को 35 मुकाबलों में जीत मिले तो कहीं न कहीं टीम एक बाद टॉस जी सके का स्कोर बार 115 से 179 की बीच में रेको वार बनाए तो कुल बनाकर कर किये वन्यू हर तरीकी का जिस तरीकी से आफ शुरुआ इस तरीकी से से स्कोर बनता हो को सकर बने वाल या इसके लाग दोस्तों आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं विन्यू पर जो लाश्ट के 4 मैचेस खेले गए हैं उनके बारे में लाश्ट के 4 मैचेस की बात कीज़ें, एक मुकाबला 24 मार्च को खेला गया था, RR और LSP के बीच यहां पर वाई सा पेसर को 7 और Spinner को 3 duplicate मिले एक मुकाबला और खैला गया 28 माई को 2024 में ही यहां पर RR और Deli के बीच मुकाबला खैला गया जिसमें Pacers को 6 और Spinner को 4 academy मिले एक मुकाबला और खैला गया RCB RR की पेसर को 5 이。 एक मुकाबरा लखनो और के भीच खेला गया इसमें पेसर स्कॉट और इस पिनर को दो तो कहीं न कहीं पूरी तरीके से इस बेन्यू पर भाइसा पेसर का ही बोल बाला रहने वाला पेसर को बिकेट मिलते हैं आई यह पिछ रिपोर्ट भी आपको दिखा देते हैं तो यह जो के लिए पिछ पर काफी जएदा है इसके लाओ दोस्तो बल्ले बाजो के लिए भी यह पिछ काफी जएदा बेहतरिन है तो पिछ की ओवराल बात किजाए तो तेज गती की गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजी प्लस इस पिन गती की गेंद बाजो को भी मद मिलेग कि लॉंग ओन के तरफ 73 लॉंग ओफ के तरफ 77 मिटर की तो एक एवरेज ग्राउंड है स्कोर भी बनने वाला है इसके लाँ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हेट टो एड मैचेस के बारे में इन दोनों टीमों की बात की जाए दूस्तों दोनों टीमों की बीच पांच मै नह dying की आप कमेंट करकी बताइज़ा कि लॉप जोस्तान शंज्यू सैमसन रियाग पर आग तृइट्विष लेंगरर चाहल होने उस मुकाबले के लिए तुछ राजिस्थान तीम की लेंगों के बारे में बात करते हैं गुज़ाट टाइटन टीम की प्लेइंग लेवन के बारे में गुजरात की तरफ से यहाँ पर शुबमन गेल, साइश दर्सन, केन बिलियमसन इसके साथ है, सारत आपको खेलते हुए नज़राएंगे, इसके लाओ विजे संकर, राहूर टेवट या, रासित खान, दर्सन नालकंडे, उमेश यादो इस्पेंसन जॉनसन और इसके साथ ही नूर एहमद आपको यहाँ पर अपना नूर विखेरते हुए नज़राएंगे, तो इस तरीके से होने वाले हैं दोनों टीमों की ब्लेंग लेवन, चलिए, अब आगे बाटते हूँ और बात करते ही, नाकडो को देख करके, फिच को देख करके जो फैंटसी टीम मनाई उस टीम के बारे में, विखेट कीपर से सन्यू प्लस बटलर अपने पास होने वाले हैं, बले बाजी की बात की जाए, शुबन गिल, इसके साथ ही, एससवी, जैसवाल, साइसुदर सन होने वाले है, आलंडर्स की बात की जाए, रियान पराग का हम लोगों ने चैन किया है, गिंदबाजी की बात की जाए, ट्रेंडबोर, यूजवंदर चहल, रासित खान, मोहिस सर्मा, नांदरे बर्गर का चैन किया है, इसमें कप्तान की बात की का जाए, फिलाल दोस्तो, अभी हम लोग इनि- 11 आखिलाडियों का चैन कने ये final team नहीं, final team आपको toss के बाद telegram पर मिलेगी, link आपको इसी वीडियो के description मिल जाएगा, तो telegram से जुड़ जाएगा, फिलाल दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद,